नमस्कर भाईयो, शिशादा मुस्रूम फार्म में आशाओ सफवादे, भाईयो, जैसे आप लोगों ने टाइटर दो पड़ी लेगा भाईयो, भाईयो, आज वो टॉपिक वो बहुत ही, बढ़न टॉपिक है दोस्तों, यह वो टॉपिक इसके लिए हम बहुत टाइम से हैं़े नहीं देखिए तो वह इसके अंदर मेरे चैनल में जाकर दोबारा देख सकता है कि मैं ने इसके अंदर ए टू जैसे जैसली कमपोस्ट बनती है इसकी पूरी जांकारी पूरी वीडियो जैंडर हमें डाली हुई अपनी चैनल पर दोस्तों मैंने इस पर अपने हाय के अंदर 13 13.8 टन के करी मैंने कंपोस्ट डाली थी बट जैसे की असी के करी मेरे बैग खराब हो गए तो वह मैंने बैग मलब खराब क्या हो गए तो मैंने अदर माइसी रमसाइश रन नहीं हुआ था थोड़ा स्लो चल रहा था बट मैंने उसको हटा दिया था बाहर और तेर पूरा इसके अंदर कितना अपने प्रोड़क्शन जो है जर्ट मैंसाडिक अंदर लिया है कितना हमारा इसके अंदर माल निकला है जर्ट मैंसाडिक अंदर और दोस्तो इसके अंदर मुझे प्रॉफिट हुआ है लॉस हुआ है कितना मैंने इसमें कमाया और क्या मेरा क्या बंगो से यह तो अइसे संसे झाल मैं सब्सक्राइब धर तो Неयुका मोईゴ को है तो स्थाрав्राइब कर दोस्तों जैसे कि आप लोगों कई शोड़ को पता हिए कि मेरा भून का दो टीन झाली कमी अन्डर दूुट को हमने इसको 4 मय को रूकना खाली कर दिया दोस्तों प्सक्राइगए अधोने दोस्तों म्लूख क्मपोस्ट ट्वहरू रहे हैं उस फिर में जो पोरा प्रशिस्का कर रहे हूं दोस्तों तो यहांजी है करोई आ डि गशा हम इनक्रेंट हुए एऽ कंपोस्ट के अंदर तो उसका जैसा उच्टा राएगा को डाया । शो नीज्टा उसकी मैं आपको रौबड लोगना है वी हे और अभी नहीं हम बताओं गा जब यह पूरा प्रट्शन chemistry जैसे कि आज मैं यह अपना जर्ट में तरका क्लोस कर रहे हैं मनें पॉफिट लॉस में को बताऊंगा वैसे ही मैं आपको उस कंपोस्ट के बारे में सब को बताऊंगा कि हमने इसमें क्या अगर आप ऐसा करेंगे तो ऐसा क्या इसके अच्छी रिजल्ट आएंगे वह मैं आपको नेस्ट बारे में बताऊंगा दोस्तों दोस्तों मैं चाहूंगा कि मेरी जो कंपोस्ट है वो कल आ रही है और कल हम उसकी स्पॉनिंग करेंगे तो हमारा कल रूम भर जाएगा फिर से दुबारा तो दोस्तों जैसे कि अभी जर्ट मेथड के अंदर जो हमने प्रडेक्शन स्टार्ट करी थी वो तीन अपरेल से करी थी और तीन अपरेल से हमने चार मई तक इसके अंदर प्रडेक्शन लिया है जो कि हमारा जो रोटेशन हुआ है वो हमारा मतलब 31 से 32 दिन हमन इसमें प्रडेक्शन लिया है दोस्तों और दोस्तों जैसे मैं बताना चाहूंगा कि हमने जिसमें प्रडेक्शन लिया है वो माँ समझे कि हम इसमें रोज ही माल तोड रहे हैं दोस्तों हमें ऐसा टाइम नहीं मिला था जैसे कि मैंने आपको पहले भी जो मेरा आप लोगों को यह बताया था कि मुझे यह पता ही ने चला कि पहला प्रोडक्शन कब खतम हुआ और फ्लश कब खतम हुआ और सक्टर्श कब स्टार्ट हो गया और दोस्तों बताना चाहूंगा कि इस कंपोस्ट की खासिये दोस्तों यह है कि आपको रेगलर माल मिलेगा में ऐसा नहीं होता है कि मतलब माल एकदम से रुख जाएगा आहा बंद हो जाएगा ऐसा नहीं है दोस्तों अगर मैं बात कहूं तो रोज मलाप समझे 영상을 थी कचे लों चाली को हैं इसना माल धिज भी विसमें माल मे formulated नहीं हुआ मैं माल Mid vig ऑने माल 325 बिस कि यह हमेशा आता अर रखता 45 डेस्केकर सरकल में लेतां, तो कम से कम में 0.5 से तीन कुंटल माल इसे मैं और तोड़ सकता था, दोस्तों, बट मैंने इसलिए नहीं तोड़ा, दोस्तों का रीजन ये था, единतों पर पहले रीजन यह था कि मेरी कंपोस रेड़ी हो नी थी रेड़ी हो गई थी और मुझे खाली करना ही था दूसरा क्या दोस्तों आप लोगो पता होगा अगर आप रूलर एरिया में रह रहे हैं यूपी में तो आपको पता होगा दोस्तों की अभी ना बिजली की कटवती बहुत जादा हो दोस्तों इसके साथ क्या है कि प्रडेक्शन जब दीरे आती है तो इसमें फिर आपकी लागत जादा आती है तो हाइटेक के अंदर यह पॉसिबल नहीं है कि आप इतना टाइम इसको सर्भाइब कर सकें तो इसी चकर में हमने इसको फिर खाली करना ही जादा अच्छा समझ दोस्तों तो मैं को बता हूँ दोस्तों लाग गुन अच्छी खाद है तो दोस्तों मैं तो आप लोगों यह प्रिफेक्ट करूंगा अगर आप सीजनल ग्रोग करें तो सीजनल ग्रोग के अंदर रिजर्ट में खाद ही बनाए इससे आपकी प्रडेशन भी आएगी और खा मैं अब्रोग करीब 18 कुंटल 40 kG के करीब मेरा जो है प्रडुक्षिण आया है मजला मला अगर मोटा में बात करों कि मेरे 1300 बैग रूम के अंदर थे तो मोटा मोटा 1 किलो 400 ग्राम के करीब एक बैग मेरा मश्रूम निकला है दोस्तों इसके साथ सा दोस्तों मैं को इसका ज से 14 अपरेल तक थोड़ा सा स्लो था वो रेट 130-135 चल रहा था बड़ 14 अपरेल के बार जैसी साइस स्टार्ट हुए तो रेट एकदम से आसमान चो गया था जो जैसे मैंने आपको लास वीडियो में बताया था तो दोस्तों वह पूल अकर में के एवरेज मानू तो मेरा पू मैं आपको पताना चाहूंगा कि इस तर जो मेरा जो एवरेज आया है उससे वह इसलिए आगे ही मेरा लग है क्योंकि उस ट्राइम शुरू में लगन साय अच्छे थे और रेट स्वरा मुझे तीन सु रुपे किलो तक भी मिला है तो मेरा एवरेज आ गया बट अगर अगर जैसे अभी मंडे चल रही है लेट थोड़ा स्लो है अगर उस टाइप अगर होता तो अपकोस यह लॉस ही होता बट मैं आपको जाहूंगा मेरा लॉस नहीं आया दोस्तों यह एक ख़ुछ ख़बरी है कि मेरा ब्रेक इवन में ही क्लोज हो गया है मैटर और ब्रेक इवन मे कि मेरा इसमें प्रॉफिट ही होता बट क्या था कि पिछले डेढ़ दो हफते से ना बिजली का काफी ज्यादा शौटेज है तो इसकार हमें अपना जनेटर डीजल जादा फूग ना पड़ रहा है तो एक थोड़ा सा एक्स्ट्रा खर्चा हो गया डीजल का जो हमने अपन मेरा यह मकसद था कि मैं आप लोगों को बता सको कैसे बनती है और इसके अंदर कितना माल हम हाई टेक फार में निकाल सकते दोस्तों जो भाई चोटे प्रमाने पर रूम में अच्छा तरीका है वह लोग इसको जरूर बनाएं जो चोटे जो चोटे रूम के अंदर अपना इसको जुगाड करके बना रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा मेधट है वो लोग इसको फॉल्व कर सकते हैं और इसको अच्छी से आप अच्छी प्रोटेक्शन ले सकते हैं बड़ जिनके पास बड़े रूम है जिनके पास ऐसी फारंप बने है पर पैनल वाले उनके अब ही के लिए बस इतना ही आगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में नमस्कार